क्या आप खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल के बीच अंतर जानते हैं? खाद्य श्रृंखला एक सरल अनुक्रम है जो दर्शाता है कि पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा और पोषक तत्व एक जीव से दूसरे जीव में कैसे स्थानांतरित होते हैं। इसमें आमतौर पर तीन मुख्य घटक होते हैं, उत्पादक, उपभोक्ता और डीकंपोजर। उत्पादक पौधों की तरह प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से सूर्य के प्रकाश का उपयोग करके अपना भोजन बनाते हैं। उपभोक्ता वे जीव हैं जो ऊर्जा के लिए अन्य जीवों को खाते हैं और उन्हें तीन प्रकारों में वर्गीकृत किया जा सकता है, शाकाहारी, पौधे खाने वाले, मांसाहारी, मांस खाने वाले और सर्वाहारी, पौधे और जानवर दोनों खाने वाले। डीकंपोजर जैसे बैक्टीरिया और कवक मृत पौधे और पशु पदार्थ को सरल पदार्थों में तोड़ देते हैं। खाद्य जाल एक पारिस्थितिकी तंत्र में जीवों के बीच बातचीत का अधिक जटिल और यथार्थवादी प्रतिनिधित्व है। इनमें परस्पर जुड़ी खाद्य श्रृंखलाएँ होती हैं जो भोजन संबंधों का एक नेटवर्क बनाती हैं। खाद्य जाल इस बात को ध्यान में रखते हैं कि अधिकांश जीवों के पास कई खाद्य स्रोत होते हैं और वे एक साथ विभिन्न श्रृंखलाओं का हिस्सा हो सकते हैं। वे एक जीव से दूसरे जीव में ऊर्जा और पदार्थ के प्रवाह को अधिक व्यापक और सटीक तरीके से दिखाते हैं। खाद्य श्रृंखलाओं का उपयोग जीवों के बीच एक रैखिक संबंध पर ध्यान केंद्रित करते हुए ऊर्जा हस्तांतरण के एकल मार्ग को दर्शाने के लिए किया जाता है। वे एक विशिष्ट दिशा में ऊर्जा के मूल प्रवाह को समझने में सहायक होते हैं। दूसरी ओर, खाद्य जाल एक पारिस्थितिकी तंत्र में जीवों के बीच जटिल संबंधों की एक व्यापक तस्वीर प्रदान करते हैं, जो अंतःक्रिया की जटिलता और प्रजातियों की परस्पर निर्भरता को दर्शाते हैं।